हाय एवरीवन, आपका अपने चैनल NAVI CLASSES में एक बार फिर से स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी MEG-14 जो कि ignou का सब्जेक्ट है, Contemporary Indian Literature in English Translation। इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस वीडियो में आपके साथ जो है डिस्कस किए जाएंगे। तो आपने वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखना है ताकि आपको पता चले कि कौन-कौन से क्वेश्चन हैं जो आप इवन स्किप भी कर सकते हैं अगर आपके पास टाइम कम है तो। और कुछ क्वेश्चंस जो मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट बोलूँगी वो आपने बिल्कुल करके जाने हैं। अगर आप अच्छे मार्क्स के साथ पास होना चाहते हैं तो वो क्वेश्चंस आपने ज़रूर करने हैं। तो अगर आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि this is free of cost and, uh, no charges deducted for subscription. So please SUBSCRIBE the channel before watching the video, and if you like the video then press like button too and share this with your friends too. So let's start the discussion. सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि, अ, ये जो सब्जेक्ट है इसका एग्ज़ाम जो होता है वो 3 आवर्स का होता है और मैक्सिमम 100 मार्क्स का होता है, जिसमें आपको 5 क्वेश्चन अटैम्प्ट करने होते हैं। अ, 20-20 मार्क्स के सारे क्वेश्चंस होते हैं और ओवरऑल चॉइस नहीं आती, लेकिन हर क्वेश्चन में आपको इंटरनल चॉइस जो है देखने को मिलती है। आपको जैसे दो-दो क्वेश्चन दिए जाएंगे उनमें से एक एक अटैम्प्ट करना होगा। और कुछ जो है पोएट्री बेसिस भी आते हैं, वो मैंने अभी यहाँ डिस्कस नहीं किए हैं, जिसमें कुछ स्टेंजास दिए होते हैं आपको, वो मैं अगर टाइम मिलेगा तो फर्दर वीडियो पोस्ट कर दूंगी। तो आप जो है ये क्वेश्चंस अच्छे से करना। मैं आप, अ, first one is discuss how Samskar chart India's transition from tradition to modernity. तो आपको बताना है संस्कार में किस तरीके से जो है ट्रेडिशन से, मतलब ट्रेडिशनल कल्चर से मॉडर्निटी की तरफ जो है, अ, आपको ट्रांजिशन शो किया गया है। Next one is compare and contrast the character of Praneshacharya with that of Naranappa in novel Samskar. इसमें, अ, प्रणेशाचार्य का जो है करेक्टर वो तो आपने बिल्कुल करना है, बिल्कुल ही स्किप नहीं करना है, और इन दोनों का जो करेक्टर है इनको कंपेयर भी करना है। Next one is role of Chandri and Putta in, in the Acharya's effort to redefine himself as an individual in Samskar. पूरा ऐसा ना आकर के कई बार क्वेश्चन खाली डि-, ऐसे भी आ जाता है, discuss the role of Chandri, तो आपको जो है इस तरीके से प्रिपेयर करना है। इसको 2020 मार्क्स के हिसाब से करना है, जिसमें 500 वर्ड्स जो है, अ, आपके होने चाहिए। Next one is discuss the ways in which Samskar offers a critique of Brahmanical Hinduism. तो ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार आया है क्योंकि ये, अ, रिलीजन बेस्ड जो है ये क्वेश्चन। तो ये क्वेश्चंस मैंने आपको 4 क्वेश्चंस बताए हैं। आपने क्या करना है, आप संस्कार की स्टोरी को अच्छे से पढ़ें। अगर आपके अच्छे व्यूज़ आएंगे, अच्छा रिस्पॉन्स होगा तो मैं भी कोशिश करूँगी अगर प्रोवाइड करवा पाऊँ आपको, तो मैं प्लेलिस्ट बना दूँगी इस सब्जेक्ट की, तो आप जो है उसमें, अ, चेक कर लीजिएगा।
कुछ ये स्टोरीज़ मैं आपके साथ डिस्कस कर दूँगी और बताऊँगी कि क्वेश्चन को कैसे आपने अटैम्प्ट करना है। Next one is examine Tughlaq. Tughlaq is again very important, जो आपने स्किप नहीं करना है play Tughlaq. Examine Tughlaq as a political satire. Discuss the theme of power in the play Tughlaq. Motifs of chess and disguise as used in Tughlaq. Role of Aziz and Azam. Aziz का रोल जो है बहुत बार क्वेश्चन जो है ये पेपर में आया है। अजीज़ और आज़म का रोल जो है क्या था तुगलक में, तो अगर आप एक बार प्ले को पढ़ लेंगे तो आपको रोल तो अच्छे से आप कर पाएँगे उनको। तो आपको एटलीस्ट सभी प्लेज की स्टोरी आपको पता होनी चाहिए। In what way is Mani Mahesh a personal memoir rather than an objective traveller's guide to the land and its people. आपको बताना है कि ये ट्रैवलर गाइड की बजाय आपको बताना है किस तरीके से जो है ये एक पर्सनल मेमोयर है मनी महेश का। Next one is how does Mani Mahesh combine history, legend, reality and myth. सबको आपने बताना है मनी महेश ने कैसे इसमें जो है सारी चीज़ों को कंबाइन किया है। कई बार हिस्ट्री एंड लेजेंड भी पूछ लेगा खाली, कभी-कभी रियलिटी पे अगर शॉर्ट नोट्स में ब्रेक होके आता है तो मतलब इनमें से सिंगल सिंगल पर भी पूछ लेते हैं। तो देखिए, पर इसको, इसको मैं बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं दूंगी क्योंकि तुगलक और संस्कार जो है वो उनसे क्वेश्चन आपका हंड्रेड परसेंट आएगा। ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स मतलब कि फोर्टी मार्क्स तो वहाँ से पक्की हैं। आपने तुगलक और संस्कार को नहीं स्किप करना है। Next one is bring out the distinctive features of Amrit Rai biography of Premchand. उसके फीचर्स बताने हैं और मतलब उसकी करैक्टरिस्टिक्स क्या है। Discuss Premchand effort to bridge Hindu Hindi Urdu divide. तो हिंदी उर्दू कंट्रोवर्सी या हिंदू हिंदी उर्दू डिवाइड को, इस गैप को जो है उन्होंने किस तरीके से बैलेंस किया है तो वो आपने बताना है। Next one is why is Premchand's vision of social change and what is the role of literature and language. Specially आपको बताना है लिटरेचर का और लैंग्वेज का क्या रोल है। जो प्रेमचंद का सोशल विजन का नज़रिया है उसमें लिटरेचर और लैंग्वेज क्या रोल प्ले करती हैं। तो ये क्वेश्चंस थे जो आपके प्रेमचंद वाले। इनमें से मतलब ये है कि अगर आपको अच्छे मार्क्स लाने हैं, आप नहीं चाहते कि कोई क्वेश्चन आप छोड़ के आए पेपर में, तो आप ये कर लीजिएगा। अगर टाइम कम है तो अगेन जो मैं आपको मोस्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट बोलूँ वो आपको ही करना, वो आपको वो करनी है। अगेन इज Significance of the title of the story the compromise. ये फिर तुगलक और संस्कार के बाद जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जाता है वो जाता है द स्टोरी, ये स्टोरी द कॉम्प्रोमाइज़ पे। इसके आपको टाइटल पे नोट आ जाता है, या फिर ऐसे पूछ लेता है कि discuss Vijaydan Detha's art of story telling, मतलब उन्होंने कैसे कौन सी टेक्निक्स यूज़ की हैं द कॉम्प्रोमाइज़ में, नैरेटिव टेक्निक्स क्या यूज़ हुई हैं वो आपसे पूछ लेगा। How the compromise is an allegory, मतलब कि ये स्टोरी है इसको कैसे सिंबलाइज किया गया है, वही जो है मतलब इसके फीचर्स आप कह सकते हैं। डिस्कस द इशू ऑफ, ये थी आपकी, अ, मैंने, अ, द कॉम्प्रोमाइज़ से जो मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस हैं and most expected to. Next one is discuss the issue of communal conflict in Tamas with reference to the incidents of communal tension in India's history after partition. देखिए जो तमस प्ले है इसमें कम्युनलिज्म का जो है वो इशू बहुत ज़्यादा डिस्कस किया गया है, तो घुमा फिरा के इस पे क्वेश्चन आना लाजमी है। Next one is write a detailed note on the subalterns in the novel Tamas. Discuss Bama, ये मतलब तमस वाला भी आपका बहुत बार आता है पेपर में तमस पे क्वेश्चन, तो आपने तमस को जो है ये आपने करना है। Next one is discuss Bama's Karukku as an autobiographical narrative. देखिए ये जो है मतलब बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आता है, लेकिन आ, मतलब एक्सपेक्टेड आप कह सकते हैं इसको। अगर आपके पास टाइम है तो आप ज़रूर कीजिएगा, अदर क्योंकि आप अच्छा स्कोर करना चाहते हो। नहीं तो फिर मैं एक बार लास्ट में भी बता दूंगी जो आपको hundred and one percent questions आते ही आते हैं और आपने बिल्कुल छोड़ने नहीं हैं। नेक्स्ट वन इज़, इसमें से करुक्कू से आता है कि आ, किस तरीके से दलित लाइफ को या पुअर वीमेन की जो लाइफ थी वो उसको इसमें आ, कैसे हाईलाइट किया है करुक्कू में। Next one is the empty chest. Empty chest की सिंबॉलिक मीनिंग पर, कभी टाइटल पर, कभी स्टाइल पर, कभी स्टोरी की एंडिंग पर क्वेश्चन आता ही आता है। नेक्स्ट है आपका comment on the important features of Manto's style as you find in on Ismat जो है उसमें आपको बताना है कौन से फीचर्स यूज किए गए हैं। What aspects of Ismat Chughtai's writings and creativity appeal to Manto, portrayal of Ismat Chughtai's. तो इसमें जो है आपको बताना है कि कैसे ये जैसे शॉर्ट स्टोरी, आपने बताना है इसकी मेरिट्स क्या हैं as a short story writer इनकी with reference to Tiny's Granny. Tiny's Granny जो है इस पर थोड़े क्वेश्चन कम आने के चांस हैं। इस्मत पे ये जो क्वेश्चंस मैंने बताए थे ये आपके ज़्यादा एक्सपेक्टेड हैं।
ट्रेजिक करेक्टर, ये क्वेश्चन ज़रूर करना टेनिस ग्रेनी से, करेक्टर ऑफ ग्रेनी। अगर आपके पास समय है और आप कर रहे हैं तो ग्रेनी के करेक्टर पर जो है काफ़ी बार आता है इसमें से क्वेश्चन। फिर अगेन सिग्निफिकेंस ऑफ टाइटल, मतलब टाइटल तो आपका जो मोस्टली कोई प्ले है, स्टोरी है, नॉवल है, हर चीज़ पे जो है हर चीज़ के टाइटल की सिग्निफिकेंस आपसे बहुत बार पूछी जाती है। नैरेटिव टेक्निक्स उसमें क्या यूज़ हुई है, story as a social document और उसकी एंडिंग जो है एंड उस पे क्वेश्चन। फिर है discuss the character of Puran Mausi and Manohar in Motilal Jotwani's Very Lonely She. तो देखिए इसमें अगर आपके पास टाइम कम है तो आप मनोहर का जो है करेक्टर चाहे आप छोड़ भी सकते हैं, लेकिन आपने पूरन मौसी का करेक्टर जो है वो ज़रूर करना है। Examine the narrative techniques and themes of family bond, मतलब फैमिली लव किस तरीके से दिखाया गया है, फैमिली बॉन्डिंग किस तरीके से दिखाई गई है वेरी लोनली शी में। ये अगेन वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका है। तो वेरी लोनली शी से आपको क्या करना है, आपको इसमें फैमिली बॉन्ड्स जो हैं वो कैसे नैरेटिव टेक्निक क्या यूज़ हुई है और पूरन मौसी का करेक्टर स्केच इसमें से। नेक्स्ट वन इज बर्थडे जो है, birthday is the typical of, इसमें आपको बताना है रियलिज्म को, आइडियलिज्म को और ऑप्टिमिज्म को किस तरीके से जो है इसमें डिस्क्राइब किया गया है बर्थडे में। है क्वेश्चन कई बार आ जाता है, लेकिन अगर आपके पास इतना टाइम ना बचे कि आप प्रिपरेशन के लिए, तो आप इसको स्किप कर जाएंगे तो भी आप पास ज़रूर होंगे। तो बाकी अगर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप करके जाते हैं तो। Next one is comment on the significance of title. Again title पे क्वेश्चन आ गया। Use of image and light और role of memory in Nirmal Verma story जो बर्ड्स है उस, उस स्टोरी में देखिए उसके टाइटल पर और बहुत ज़्यादा जो क्वेश्चन आता है वो आता है रोल ऑफ मेमोरी पर। फिर कभी कभार क्वेश्चन जो है वो लाइट एंड म्यूजिक पे भी पूछा गया है। तो बर्ड्स स्टोरी अगर आप करें तो उसमें मेमोरी क्या रोल ज़रूर आपने करना है कि क्या मेमोरी का रोल क्या है इसमें। Next one is why does protagonist of the story headmaster Pran Chanachur pretend madness. तो ये मैडनेस पे भी क्वेश्चन आया है, इसमें जो रेयर क्वेश्चन आया है वो पुलिस के रोल पे आया है। तो आपने आप पुलिस के रोल को अगर स्किप कर, करना चाहें तो कर सकते हैं। अगर आपने ये है कि आपके पास टाइम काफ़ी है तो आप इसको कर लेना, अदरवाइज़ ये क्वेश्चन आपका आएगा। नेक्स्ट वन इज सॉल्ट जो है आपकी, उसमें आपने बताना है महा श्वेता देवी की स्टोरी सॉल्ट जो है उसमें सॉल्ट को किस तरीके से एक मेटाफर के रूप में यूज़ किया गया है और उसकी मेजर थीम्स क्या हैं और इकोया का रोल क्या है इसमें सॉल्ट में। Next is discuss the realism point of view and portrayal as a tribal of तड़प्स तड़पस। तो ये जो है देखिए अगेन अब मैं आपको बताऊंगी कि क्या-क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एक बार रिवाइज करवा देती हूँ। आपने क्या-क्या करनी है। आपने तुगलक को स्किप नहीं करना है, तुगलक प्ले आपने करना है, संस्कार आपने करना है, और आपने और क्या-क्या करना था उसके अलावा जो मैंने इंपॉर्टेंट बताया था द कॉम्प्रोमाइज़ आपने करना है, और द कॉम्प्रोमाइज़ करना है, और बर्ड्स आप कर सकते हैं इसमें से, और, और भी मैंने कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बताया था, वेरी लोनली शी आपने करना है, और इसमत आप कर लेना। तो देखिए इतना भी आप करके जाएंगे, और द एम्प्टी चेस्ट इतना भी आप करके जाएंगे तो आप जो है सिक्सटी परसेंट तक तो मार्क्स ज़रूर लेकर के आएंगे। बाकी जितने क्वेश्चंस बताए हैं अगर आपके पास टाइम है आप सारे करते हैं तो आपको अच्छे मार्क्स लाने से आपको कोई नहीं रोक सकता। ये, अ, पक्का मेरे प्रॉमिस है आपसे कि आप, अ, बिल्कुल पूरा पेपर जो है आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। बाकी जो है पोइट्री से भी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी स्टेंजाज अगर टाइम मिला तो, और इनको भी प्ले स्टोरी वगैरह जो है इनकी भी मैं आपको, अ, लेकर के आऊँगी कुछ वीडियोस। अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा रहता है, बहुत ज़्यादा अच्छे से आप शेयर करते हैं, व्यूज़ ज़्यादा आते हैं, तो ये इस पर डिपेंड करता है। बाकी मैं इसकी जो पीडीएफ है क्वेश्चंस की telegram पर भी शेयर कर दूंगी, तो telegram पर भी NAVI CLASSES से हमारा आपको चैनल मिल जाएगा, आप हमें वहाँ ज्वाइन कर लीजिए। मैं इसकी पीडीएफ डाल दूंगी, क्योंकि ऐसे तो आपको करने में परेशानी होगी, कहाँ से आप क्वेश्चन नोट करेंगे, बहुत टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस होगा। तो मैं इसकी पीडीएफ वहाँ शेयर कर दूंगी, और आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है लाइक करना, और चैनल को SUBSCRIBE अभी तक नहीं किया है तो अभी कर दीजिए। Thanks for watching this and all the very best for your exam.